हेलो गुड मॉर्निंग गाइस, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल एबीसी ज्ञान पर। गाइस आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं UP बोर्ड 9th class सामाजिक विज्ञान वार्षिक परीक्षा 2022 का क्वेश्चन पेपर। ठीक है, तो गाइस चलिएगा वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये जो क्वेश्चन पेपर है आपका यूपी बोर्ड 9th class सामाजिक विज्ञान Social Science का वार्षिक परीक्षा 2022 का पेपर है। ये पेपर का पूर्णांक है आपका 70 नंबर और पेपर का टाइम है तीन घंटा पंद्रह मिनट। ठीक है, यहाँ से आपका खंड ए स्टार्ट है और आपका पहला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। ठीक है, महान दार्शनिक वाल्टेयर ने किस देश की क्रांति को प्रभावित किया था? ठीक है, आपका पहला ऑप्शन है अमेरिका, सेकंड ऑप्शन है इंग्लैंड, थर्ड ऑप्शन है रूस और फोर्थ ऑप्शन है फ्रांस। महान दार्शनिक वाल्टेयर ने किस देश की क्रांति को प्रभावित किया था? तो इसमें आपका राइट आंसर है ऑप्शन फोर्थ फ्रांस। ठीक है, दार्शनिक जो था वो फ्रांस का था और इनका सॉरी जो दार्शनिक वाल्टेयर थे तो वो जो थे फ्रांस के थे और फ्रांस की क्रांति के टाइम पे इन्होंने क्रांति को बढ़ावा देने के लिए बहुत ज़्यादा योगदान दिया था इन्होंने। ठीक है, फ्रांस इसका राइट आंसर है। आगे देखिएगा सेकंड, द सोशल कॉन्ट्रैक्ट किसकी रचना है? आपका पहला ऑप्शन है होब्स, सेकंड ऑप्शन है लॉक, थर्ड ऑप्शन है रूसो और फोर्थ ऑप्शन है मॉन्टेस्क्यू। द सोशल कॉन्ट्रैक्ट किसकी रचना है? तो इसमें आपका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड रूसो। ठीक है, the social contract book Rousseau ने लिखी है। आगे देखिएगा, संथाल परगना में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध विद्रोह करने वाले वन समुदाय का नेता था। आपका पहला ऑप्शन है बिरसा मुंडा, सेकंड ऑप्शन है सिद्धू, थर्ड ऑप्शन है अल्लूरी सीता रामराजू और फोर्थ ऑप्शन है गुंडा ध्रुव। ठीक है, संथाल परगना में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध विद्रोह करने वाले वन समुदाय का नेता था। तो इसमें आपका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट बिरसा मुंडा। आगे देखिएगा चौथा क्वेश्चन, समाजवाद का जनक कौन था? आपका पहला ऑप्शन है रूसो, सेकंड ऑप्शन है कार्ल मार्क्स, थर्ड ऑप्शन है एंगल्स और फोर्थ ऑप्शन है बाकुनिन। समाजवाद का जनक कौन था? तो इसमें आपका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड कार्ल मार्क्स। ठीक है, कार्ल मार्क्स को समाजवाद का जनक कहा जाता है। आगे देखिएगा पांचवा क्वेश्चन, औपनिवेशिक सरकार अपराधी जनजाति अधिनियम कब लाई? आपका पहला ऑप्शन है 1778, सेकंड ऑप्शन है 1805, थर्ड ऑप्शन है 1871 और फोर्थ ऑप्शन है 1920। औपनिवेशिक सरकार सर अपराधी जनजाति अधिनियम कब लेकर आई? तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन थर्ड 1871। ठीक है, 1871 में औपनिवेशिक सरकार अपराधी जनजाति अधिनियम लेकर आई थी। आगे देखिएगा छठा क्वेश्चन, भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों का अंतिम रक्षक कौन है? भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकार मतलब मूल अधिकारों का अंतिम संरक्षक कौन है? आपका पहला ऑप्शन है उच्चतम न्यायालय मतलब सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। सेकंड है राष्ट्रपति, थर्ड है प्रधानमंत्री, फोर्थ है राज्यपाल। भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों का अंतिम रक्षक कौन है? तो इसमें आपका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट उच्चतम न्यायालय, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों का अंतिम अंतिम रक्षक है, ठीक है। आगे देखते हैं गाइज, यहाँ से है आपका सातवां क्वेश्चन स्टार्ट, ठीक है। छठा क्वेश्चन हो गया हमारा और यहाँ पे है आपका सातवां क्वेश्चन। भारतीय संविधान का जनक किसे माना जाता है? आपका पहला ऑप्शन है डॉक्टर राधाकृष्णन, सेकंड ऑप्शन है doctor Bhimrao Ambedkar, third option है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, फोर्थ ऑप्शन है पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो इसका तो पता ही होगा आपको, भारतीय संविधान का जनक डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। आगे देखिएगा आठवां क्वेश्चन, औपचारिक रूप से देश का सबसे बड़ा अधिकारी है। आपका पहला ऑप्शन है प्रधानमंत्री, सेकंड ऑप्शन है राष्ट्रपति, थर्ड ऑप्शन है मुख्य न्यायाधीश और फोर्थ ऑप्शन है उपराष्ट्रपति। औपचारिक रूप से देश का सबसे बड़ा अधिकारी है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड राष्ट्रपति, ठीक है। आगे देखिएगा नवा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रवास के कारण आबादी वितरण एवं संरचना में परिवर्तन आता है? आपका पहला ऑप्शन है प्रस्थान करने वाले क्षेत्र में, सेकंड है आगमन करने वाले क्षेत्र में, थर्ड है प्रस्थान एवं आगमन करने प्रस्थान एवं आगमन दोनों क्षेत्र में, और फोर्थ है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा गाइस संदेह है, बट हमें जो है इसका आंसर ऑप्शन थर्ड लग रहा है, ठीक है। अगर आप लोगों को कुछ और मालूम हो तो आप जो है कमेंट में बताइएगा, ठीक है। हमें लग रहा है कि प्रस्थान एवं आगमन दोनों क्षेत्र में रहेगा, ठीक है, क्योंकि अगर किसी भी स्थान से आबादी एक जगह दूसरी जगह जा, जाती है तो संरचना में तो परिवर्तन आएगा वहाँ की, ठीक है, और जहाँ से जा रही है वहाँ की संरचना, आबादी, सब चीज़ों में परिवर्तन आएगा, तो इसलिए इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन थर्ड लग रहा है, ठीक है। बाकी आप लोग बताइएगा आपको मालूम हो तो, ठीक है। आगे देखिएगा दसवां क्वेश्चन, सिनकोना के वृक्ष में सिनकोना के वृक्ष कितनी वर्षा वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं? पहला ऑप्शन है आपका सौ सेंटीमीटर, दूसरा है आपका सत्तर सेंटीमीटर और थर्ड ऑप्शन है आपका पचास सेंटीमीटर जो कि अगले पेज पे है, और फोर्थ ऑप्शन है आपका पचास सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले क्षेत्रों में, ठीक है। तो गाइस इसका जो राइट आंसर है वो है आपका सौ सेंटीमीटर। सौ सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में सिनकोना के वृक्ष पाए जाते हैं, बट यहाँ पे आपका कोई सा भी ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो आप जो है गाइस इसमें ऑप्शन बी लगा सकते हैं, ठीक है, सत्तर सेंटीमीटर आप लगा सकते हैं। हालांकि इसका जो आंसर है वो है सौ सेंटीमीटर, बट यहाँ पे सौ सेंटीमीटर ऑप्शन में नहीं है, तो आप जो है सेवेंटी लगा सकते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट पेज, यहाँ से स्टार्ट होता है आपका सेकंड पेज और ये रहा गाइज आपका ग्यारहवा क्वेश्चन, ठीक है।
दिए गए स्थानों में किस स्थान पर विश्व में सबसे अधिक वर्षा होती है? आपका पहला ऑप्शन है सिलचर, सेकंड ऑप्शन है चेरापूंजी, थर्ड ऑप्शन है मोसिनराम, थर्ड फोर्थ ऑप्शन है गुवाहाटी। तो इसमें आपका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड मानसीराम, मेघालय, ठीक है। मासिनराम जो है मेघालय में पड़ता है और यहाँ पे जो है विश्व में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, ठीक है। आगे देखिएगा बारहवां क्वेश्चन, गोवा के दक्षिण में पश्चिम तटीय पट्टी को क्या कहते हैं? ठीक है, गोवा के दक्षिण में, जैसे कि गोवा मान लो हमारा यहाँ पे स्थित है, तो गोवा के दक्षिण में जो तटीय पट्टी है इसको क्या कहते हैं? ठीक है, गोवा के नीचे वाली। तो आपका पहला ऑप्शन है कोरोमंडल तट, सेकंड ऑप्शन है कन्नड़, थर्ड ऑप्शन है कोंकण और फोर्थ ऑप्शन है उत्तरी सरकार। तो इसको कहते हैं हम कोंकण, ठीक है। ऑप्शन से आपका थर्ड राइट आंसर है कोंकण। आगे देखिएगा, भारत के दक्षिण भाग में स्थित दो पड़ोसी देशों के नाम कौन से हैं? आपका पहला ऑप्शन है मालदीव श्रीलंका, सेकंड ऑप्शन है श्रीलंका पाकिस्तान, थर्ड ऑप्शन है पाकिस्तान और अफगानिस्तान और फोर्थ ऑप्शन है बांग्लादेश और म्यांमार। भारत के दक्षिण भाग में स्थित दो पड़ोसी देशों के नाम, तो इसमें आपका राइट आंसर रहेगा मालदीव और श्रीलंका, ठीक है। आगे देखिएगा चौदहवां क्वेश्चन, बंगाल की खाड़ी में स्थित केंद्र शासित प्रदेश का नाम बताइए, ठीक है। आपका पहला ऑप्शन है लक्षद्वीप, सेकंड ऑप्शन है श्रीलंका, थर्ड ऑप्शन है मालदीव, फोर्थ ऑप्शन है अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है आपका लक्षद्वीप, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है बंगाल की। सॉरी गाइज एक मिनट रुकिएगा, I have confusion. यहाँ पे पूछ रहा है बंगाल की खाड़ी में स्थित, ठीक है। तो भारत का जो साउथ वाला मैप है वो कुछ इस टाइप से बनेगा, ठीक है। बंगाल की खाड़ी पड़ती है हमारी राइट वाले हैंड पे, ठीक है, पूरब में बंगाल की खाड़ी पड़ती है, तो यहाँ पे है हमारा अंडमान निकोबार, ठीक है, अंडमान निकोबार है हमारे यहाँ पे। तो इसमें आपका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन फोर्थ अंडमान निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी में स्थित है। और अगर यहाँ पे पूछता अरब सागर में कौन सा द्वीप स्थित है, ठीक है, तो अरब सागर में है हमारा यहाँ पे, अरब सागर यहाँ पड़ेगा हमारा पछा में, पश्चिम में, तो यहाँ पे है हमारा लक्षद्वीप, ठीक है। तो इसमें आपका राइट आंसर है ऑप्शन फोर्थ अंडमान निकोबार द्वीप बंगाल की खाड़ी में स्थित है। आगे देखिएगा पंद्रहवा क्वेश्चन, महात्मा गांधी राष्ट्रीय स्वरोजगार, महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना में ग्रामीण परिवार को कितने दिन के सुनिश्चित रोजगार का प्रावधान है? तो इसमें आपको पता ही होगा डायरेक्टली सौ दिन का इसमें आंसर है। आगे देखिएगा सोलहवां क्वेश्चन, विनिर्माण उद्योग किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? प्राथमिक क्षेत्रक, द्वितीय क्षेत्रक, तृतीय क्षेत्रक, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका राइट आंसर है द्वितीय क्षेत्रक, ठीक है। आगे देखिएगा सत्रहवां, व्यापार, परिवहन, संचार, बैंकिंग, बीमा सेवना, बीमा सेवाएं किस क्षेत्र के अंतर्गत आती हैं? तो ये आती हैं गाइस तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत, ठीक है। ऑप्शन से आपका राइट आंसर है।
आगे देखिएगा अट्ठारहवां क्वेश्चन, अनाज की उपलब्धता भारत में किस घटक के कारण और भी सुनिश्चित हुई है? तो सार्वजनिक वितरण प्रणाली, बफर स्टॉक और सार्व ए और ब दोनों हैं, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसका आंसर भी गाइज आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। आगे आपका है उन्नीसवां, कमला द्वारा अपने घर में खाना बनाना कैसी क्रिया है? ठीक है, तो ये है गाइज आर्थिक क्रिया। उसके बाद में है आपका बीसवां क्वेश्चन, कृषि, वानिकी, पशुपालन कौन से क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तो ये आते हैं प्राथमिक के अंतर्गत, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, तो आप लोग देख सकते हैं। रूस की क्रांति के दो प्रभाव, फ्रांस के इतिहास में चौदह जुलाई का क्या महत्व है, भारत के लोकतंत्र को सुदृढ़ करने के चार सुझाव दीजिए तीन नंबर में, भारत धर्मनिरपेक्ष राज्य है कैसे, हिमालय का निर्माण कैसे हुआ। तो गाइस आप लोग सारे क्वेश्चन देख सकते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, और ये है आपके पेपर का फोर्थ पेज, लास्ट पेज, ठीक है। दसवें पेज में दसवें क्वेश्चन देखिएगा, दिए गए फ्रांस मानचित्र में निम्नलिखित का अंकन अंकन कीजिए और यहाँ पे जो है आपको मैप में दर्शाना है इसे, ठीक है। तो बस इतना ही था पेपर में आपके। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, और आगे आप लोगों को किस टाइप की वीडियो चाहिए आप लोग ये भी बताइएगा।